नमस्कार मेरे खुशबूदार दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपका खुद का YouTube channel Attar world Sonar Bangla में। और दोस्तों, बहुत दिन बाद कुछ सिंथेटिक लेकिन बहुत ही ख़ास इत्र के साथ मैं हाजिर हुआ हूँ। और ये अतर आ, कोई पेड प्रमोशन नहीं है, मुझे दी गई थी ताज मार्का से, शाहबाज भाई से, तो उनका ही दोनों ये गिफ्ट था, तो मुझे अच्छा लगा, फिर मैं रिव्यू डाल रहा हूँ। ये है अल इवाद का एक परफ्यूम Dylan Blue, आप लोग को दिखा पा रहा हूँ शायद। और उनका खुद का ये ताज का है jannatulfirdous. और ये ताज जो है वो कोलकाता बेस एक इत्र का मैन्युफैक्चर है। और आ, सबसे बड़ी बात, उनका इत्र का एक बहुत पुराना दुकान है हम लोग के यहाँ रविंद्र सरणी में। अब देखिए, उनसे मेरा बहुत अच्छा संपर्क है, लेकिन ऐसा नहीं कि मैं कोई पेड प्रमोशन कर रहा हूँ। तो सरफराज, शाहबाज नहीं था, तो सरफराज भाई मुझसे बड़े भाई समझते हैं, तो उन्होंने कहा कि एक बार ट्राई करो इसको, तो मैंने सोचा आप लोग को भी दिखा दूँ। तो पहले Dylan Blue का रिव्यू करते हैं। एक अच्छा सा पैकिंग आता है, बहुत हार्ड पैकिंग है और शायद ये कितना ट्वेंटी एम एल का बॉटल है। फ्रेंच परफ्यूम एक है, मतलब कुछ फ्रेंच टाइप का। और देखिए इसका आ, कितना सुंदर देखने में है बॉटल, एक ताज टाइप का है और ब्लू कलर, टिपिकल ब्लू, थोड़ा स्काई टाइप का इसका कलर है। तो चलिए दोस्तों, आ, बात करते हैं। बहुत सारा मैंने इस्तेमाल भी कर लिया, दो तीन दिन से इस्तेमाल कर रहा था और इस गर्मी में आ, बहुत अच्छा भी लग रहा था, तो मैंने सोचा आप लोग को भी एक बार दिखा दूँ, बोल दूँ कैसा है। अगर आप लोग को चाहिए तो लेंगे आप। तो अल इबाद परफ्यूम्स का Dylan Blue एक एक्वाटिक फ्रेंच परफ्यूम की तरह है, जैसे लग रहा है कि इत्र नहीं, एक परफ्यूम सूंघ रहा हूँ। हालांकि मैं बहुत सारा परफ्यूम इस्तेमाल नहीं करता, लेकिन कोई कोई लोग जब मुझे गिफ्ट करते मैं उसका इस्तेमाल करता हूँ गर्मी के टाइम, कभी कभार, ज़्यादा टाइम नहीं। तो एक बार ट्राई करके देखता हूँ। हाथ में कुछ स्मेल नहीं था पहले से। देखिए इसका स्मेल है थोड़ा एक्वाटिक, उसके साथ एक हल्का सा फ्रूटी नोट है, जो फ्रूटी नोट इतना स्ट्रॉन्ग भी नहीं है, मतलब पाइनएप्पल जैसा फ्रूटी नहीं है, थोड़ा चेरी, थोड़ा जूनिपर बेरी का स्मेल आ रहा है, थोड़ा स्पाइसी भी है और, और एक स्वीट फ्लोरल टच है। मतलब इस गर्मी के टाइम ये आप इस्तेमाल कर सकते हो और इतना ख़राब केमिकल इसमें इस्तेमाल नहीं किया गया है, क्योंकि मैं आप लोगों को बता दूं, मैं खुद इसको इस्तेमाल कर रहा था तो मेरा शर्ट में, मतलब मैं तो कॉटन का ही आ, कुर्ता पहनता हूँ, तो इस कॉटन के कुर्ते में ज़्यादा से ज़्यादा चार पाँच घंटा टिक रहा था। स्किन में तो बहुत ही इसका ख़राब मतलब परफॉर्मेंस है। एक्चुअली ख़राब नहीं, यही अच्छा है। ज़्यादा टिकेगा तो उसमें फिक्सेटिव और आपका बहुत सारा केमिकल जो बहुत ही हानिकारक होता है दोस्तों, इस्तेमाल होता है। तो मैं एक्चुअली परफ्यूम कितना टिक रहा है वो तो देखता हूँ, लेकिन वो ज़्यादा नहीं देखता। मैं देखता हूँ उसका खासियत क्या है, उसका स्मेल कैसा आ रहा है, प्रोजेक्शन कैसा हो रहा है। एक घंटा भी टिके लेकिन जो माहौल वो क्रिएट करेगा, मन को जो सुकून देगा, वो अलग बात होता है। तो मुझे ज़्यादा ही अच्छा लगा, इसलिए मैं इस्तेमाल कर लिया। और पाने के लिए मैं सरफराज भाई का फ़ोन नंबर दे रहा हूँ, आप लोग उनसे कांटेक्ट कीजिएगा। प्राइस तो मुझे बताया भी नहीं और मैं जानने का कोशिश भी नहीं किया। हाँ, कितना प्राइस है, हो सकता है एक सौ रुपया, दो सौ, तीन सौ, पाँच सौ भी हो सकता है, वो नहीं जानता हूँ मैं। आप उनसे कांटेक्ट कीजिएगा प्लीज़, इसके बारे में मुझे व्हाट्सअप मत कीजिएगा। और इसके बाद आता है उन लोग का ताज सीरीज़ का एट एम एल, शायद दिखा पा रहा हूँ, eight M L Swiss Arab series है, jannatulfirdous, इनका लोगो है ताजमहल का। तो आप लोग सरफराज भाई से कांटेक्ट कीजिए, ताज वालों से, मैं कांटेक्ट नंबर दे रहा हूँ। ये एकदम नॉर्मल जो एट एम एल का रोल ऑन बोतल होता है उस टाइप का है। jannatulfirdous एक टिपिकल खस बेस इत्र है। हालांकि इसमें नेचुरल खस हो सकता है डाली गई है, लेकिन ज़्यादा नहीं, सिंथेटिक वाइब आ रहा है, गार्डनिया और भी ग्रासी नोट आ रहा है। तो jannatulfirdous क्या है, एक अरबी टर्म है, जन्नत से भी jannatulfirdous, जन्नत का ऊपर का जो दरवाज़ा, शायद ऐसा कुछ होगा, मतलब फिरदौस तो उससे भी ऊपर का जो जन्नत, ऐसा कुछ हो सकता है, एकदम सुप्रीम लेवल ऑफ जन्नत। तो इस्लामिक नाम है, लेकिन खुशबू इतना इस्लामिक नहीं है, हर लोग इस्तेमाल कर सकते। मतलब मैं तो गर्मी के टाइम खूब सारा इस्तेमाल करता हूँ, सिंथेटिक ही होता है ज़्यादा। मेरे पास मेरा खुद का ब्रांड का नेचुरल jannatulfirdous है, लेकिन वो उतना स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस नहीं देता। इसका भी खुशबू आप जब सूंघिएगा ना दोस्तों, आपको वैसा नहीं लगेगा कि एकदम हंड्रेड परसेंट सिंथेटिक की जैसा है। आ, जैसे टॉप नोट में एक तेज पत्ता का खुशबू आ रहा है, ग्रासी नोट, खस बेस, एक गार्डेनिया फ्लोरा फ्लोरल बेस, और उसके साथ एक टिपिकल, आ, मैं बता कह सकता हूँ कि टिपिकल मोतिया मोगरा ऐसा कुछ स्मेल आ रहा है, रोज़ का, चंदन का। शायद ये लोग पंच करके कुछ बनाया, क्योंकि इसका इन लोगों का अतर मैंने इस्तेमाल किया, इतना सस्ता भी नहीं है। इसका प्राइस हो सकता है दो तीन सौ रुपया भी हो सकता है। हालांकि मार्केट में अल नाइम का या तो नीमत का भी ninety five, ninety six series जो है वो पचास एक सौ रुपया में मिलता है। तो इन लोग का थोड़ा कॉस्टली रहता है। और ये भी मैंने इस्तेमाल किया, तीन चार घंटे ही टिक रहा था। हालांकि मैं थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में इस्तेमाल कर रहा था। एक्चुअली देखिए, कोई भी अच्छा चीज़ आपको एक बार इस्तेमाल करने से टिकेगा ऐसा नहीं है। तो आ, ये मुझे अच्छा लगा, ऐसा नहीं कि ख़राब है, आ, लेकिन मेरा भी एक नेचुरल jannatulfirdous है, मैं मेरा भी प्रमोट कर रहा हूँ इसके साथ, वो भी एक बार ट्राई कीजिएगा, बहुत ही स्मूथ है। इसमें थोड़ा स्ट्रांगनेस है, अब जिन लोग का नाक थोड़ा मैच्योर है उन लोग को समझ आएगा कि इसमें कौन कौन सा केमिकल है। खैर छोड़ दीजिए उनको, जो लोग को पसंद आता है वो ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा। इन लोग ने बहुत सारा चीज़ मुझे दिया है, जैसे ब्लैक वुड है अल इबाद का, तो इसका मैं बाद में रिव्यू करूँगा। ब्लैक वुड बहुत ही अच्छा है, इसका मैं बाद में रिव्यू करूँगा। आज ये दोनों ही बस रिव्यू करने का था, और भी बहुत सारा चीज़ मुझे बाहर से मिला है। एक्चुअली मैंने अपने पूरा चैनल को प्रमोट करने के लिए दूसरे का रिव्यू छोड़ दिया था, लेकिन अभी कर रहा हूँ। आप लोग को भी अगर चाहिए कि प्रमोशन के लिए मुझे भेजिए, आ, कोई पैसा नहीं लगता दोस्तों, ऐसा नहीं है कि हम लोग पैसा लेते हैं, बस शौक़ है, आनंद से करता हूँ। अब दोनों में से कौन सा ज़्यादा मुझे अच्छा लगा, तो Dylan Blue मुझे अच्छा लगा है, और बहुत ही एक्वाटिक और एकदम फ्रेंच परफ्यूम जैसा। और थोड़ा मुझे इसका परफॉर्मेंस और इसका टोन थोड़ा कम लगा। आ, मैं रिकमेंड करूँगा आप एक बार छोटा इसका अगर होगा तो ट्राई करके देखिए ताज वालों से, या तो Dylan Blue से ज़रूर ख़रीदे। आ, देखने में भी बहुत शानदार था ये बॉटल, मुझे तो बहुत बढ़िया लग रहा था। देखिए बहुत ही बढ़िया है देखने में, और मैंने कॉम्प्लीमेंट पाया इसलिए बोल रहा हूँ। और हाँ दोस्तों एक बात बता दूँ, एक पुराना मेरा जो हरसिंगार था वो ख़त्म हो गया था एक्चुअली, पुराना बैच, तो पुराना एक बॉटल मुझे मिल गया है। देखिए कितना स्ट्रॉन्ग कलर हो गया है। तो ये अगर किसी को चाहिए तो ले सकते हैं, मैं एक तोला हटा के रखूँगा, इसमें 50 ग्राम है, तो आप लोग चार बोतल ले सकते हैं कोई भी आदमी, मतलब एक तोला तीन एम एल आपके हिसाब से। और प्राइस देखिए लगभग जो था वही है, इसको मैं बढ़ाऊंगा नहीं। वो दो हज़ार दो सौ रुपया अभी हुआ है, आगे पहले दो हज़ार था, अभी पैकिंग चार्जेस वगैरह दाम थोड़ा बढ़ा है, डिलीवरी कॉस्ट बढ़ा है, वो तो मैंने बढ़ाया नहीं, थोड़ा इसको बढ़ाया। तो चाहे तो आप लोग ऑर्डर कर सकते, मेरा जो व्हाट्सअप नंबर है दी गई है इसमें। और ये दोनों अतर आपको अगर चाहिए तो सरफराज भाई से आप लोगों को ये मंगवाना पड़ेगा, मेरे पास तो नहीं है, तो ज़रूर उनसे मंगवाइए। अच्छे इंसान है, मुझसे बहुत छोटा है, आप लोग से छोटा है, कितना उम्र होगा उनका, बाईस तेईस साल होगा ज़्यादा से ज़्यादा, लेकिन हाँ ईमानदार है। कोलकाता का बेस है इसलिए मैं थोड़ा ज़्यादा प्रमोट कर रहा हूँ क्योंकि मैं खुद कोलकाता से हूँ। और दोस्तों वीडियो बहुत लेट आ गया, एक्चुअली बहुत प्रेशर था, थोड़ा बाहर में भेज रहा था, आ, ऑस्ट्रेलिया में और पाकिस्तान में, बहुत सारा मेरा वो डिलीवरी देना था, और मैं खुद हाथ से करता हूँ, एक दो लेबर है, ज़्यादा तो नहीं है, तो इसलिए थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा था वीडियो डालने में। आशा करता हूँ रेगुलरिटी मेंटेन करूँगा। तो आज का वीडियो यहाँ ख़त्म करूँगा। दूसरा वीडियो दूसरा नेचुरल या सिंथेटिक देख रहा हूँ, मेरा खुद का एक ब्लेंड मैंने बनाया है, अगर वो ठीक होगा तो उसके ऊपर रिव्यू दूंगा। और बहुत सारा नया खस आया है उसका भी रिव्यू दूंगा, और एक चमेली आया है बहुत ही स्पेशल विंटेज, उसका भी रिव्यू दूंगा। और आप लोगों के साथ गिव अवे का प्रोग्राम भी रहेगा। तब तक अपने दोस्त संगत को विदा दीजिए, मुलाकात हो रहा है एक दूसरे वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।